हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो यारो आज के इस video में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन का data backup kaise creat kar sakte हो, यानी गाइज आप अपने फ़ोन के data ka backup kaise bana sakte हो। दोस्तों अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है जब हम अपने फ़ोन को रीसेट करते हैं या Formet करते हैं तो गाइज हमारे फ़ोन का जो डेटा होता है वो डिलीट हो जाता है। गाइज आपके साथ भी ये हुआ होगा, जब भी आपने अपने फ़ोन को रीसेट किया होगा या Formet किया होगा तो दोस्तों आपके जो कॉन्टैक्ट हैं, आपके फ़ोन में जितने भी नंबर होंगे वो डिलीट हो गए होंगे या मैसेज डिलीट हो गया होगा, फोटोज़ डिलीट हो जाते हैं। तो दोस्तों आज के इस video में आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन के data ka backup बना सकते हो। और गाइज फ़ोन को रीसेट करने के बाद, Formet करने के बाद भी आप अपने डेटा को रिकवर कर सकते हो, दोबारा वापस ला सकते हो। दोस्तों अगर आप अपने डेटा को किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र भी करना चाहते हो तो गाइज आप बहुत ही आसानी से अपने डेटा को दूसरे फ़ोन में भेज सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो। गाइज अगर आप फ़ोन चेंज करते हो, यानी गाइज अगर आप कोई दूसरा फ़ोन यूज़ करना चाहते हो तो गाइज आप अपने पुराने फ़ोन के डेटा को नए फ़ोन में बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र कर पाओगे। तो दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, बने रहिए हमारे साथ इस video में। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Maurya ji technical में, मैं हूं अमित कुमार। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए फ़ोन के होम स्क्रीन पे चलते हैं।
तो गाइस हम आ गए हैं फ़ोन के होम स्क्रीन पे। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन के data ka backup बना सकते हो। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का। गाइज ये जो ऑप्शन है ये लगभग सभी फ़ोनों में होता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। बैकअप एंड रिस्टोर काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप अकाउंट, यानी गाइज आपको यहाँ पे एक अपना जीमेल आईडी सेलेक्ट करना है जिसमें आपका जो बैकअप है वो क्रिएट होगा, यानी आपका जो डेटा है वो सेव होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर रखा है। इसी तरह आपको इस पर क्लिक करके अपने जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे बैकअप एंड रिस्टोर पे क्लिक करना है और गाइज यहाँ पे न्यू बैकअप पे क्लिक कर देना है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको पांच ऑप्शन मिलेंगे, contact, message, call history, system data, application. दोस्तों जब हम अपने फ़ोन को Formet करते हैं, रीसेट करते हैं तो गाइज हमारे फ़ोन से कॉन्टैक्ट डिलीट हो जाते हैं, मैसेज डिलीट हो जाता है, कॉल हिस्ट्री डिलीट हो जाता है। इसके साथ में हमारे फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होते हैं वो सभी डिलीट हो जाते हैं। तो गाइज आपको इन पांचों का बैकअप क्रिएट कर लेना है, आपको यहाँ पे सभी को टिक कर लेना है। इसके बाद गाइज आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि कौन-कौन से एप्लीकेशन का बैकअप यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है सभी एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो रहे हैं। और गाइज यहाँ से आप इनको अनटिक भी कर सकते हो अगर आपको, अ, इनका बैकअप क्रिएट नहीं करना है। तो गाइज इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो।
इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे backup पे क्लिक कर देना है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो जो डेटा है वो हमारे जीमेल आईडी पे सेव हो रहा है, backup creat हो रहा है। तो गाइज हमारा जो backup है वो पूरी तरह क्रिएट हो चुका है। अब इसके बाद आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हमने 14 अक्टूबर को दो बज के तैंतीस मिनट पे backup creat किया था। अब गाइज बात आती है कि आखिर हम अपने डेटा को रिकवर कैसे करेंगे। दोस्तों जब भी आप अपने फ़ोन को रीसेट करोगे या फॉर्मेट करोगे, उसके बाद अपने जीमेल आईडी को अपने फ़ोन में लॉगिन करोगे तो गाइज आप बहुत ही आसानी से अपने डेटा को रिकवर कर सकते हो। सिंपली गाइज आपको इसी ऑप्शन में फिर से दोबारा आना होगा और गाइज यहाँ पे आपका जो backup creat हुआ है यहाँ पे आपको मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। तो गाइज वही पांचों ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ आ रहा है select data you want to restore, यानी गाइज आप किस किस का डेटा रिकवर करना चाहते हो। तो गाइज अगर आप कॉन्टैक्ट रिकवर करना चाहते हो, दोबारा वापस लाना चाहते हो, तो आपको यहाँ पे टिक करके स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो गाइज जो आपका कॉन्टैक्ट नंबर है वो दोबारा आपके फ़ोन में वापस आ जाएगा। अगर आप मैसेज को करना चाहते हो, कॉल हिस्ट्री को करना चाहते हो, सिस्टम डेटा को करना चाहते हो, तो गाइज इसी तरह आप सभी को टिक करके यहाँ पे स्टार्ट पे आपको क्लिक करना है और आपके जितने भी Deleted data रहेंगे दोबारा वापस आ जाएंगे, यानी रिकवर हो जाएंगे। तो गाइज ये काफ़ी कमाल का ट्रिक है। अब दोस्तों मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, गाइज जब भी आप अपने फ़ोन को फॉर्मेट करें या रीसेट करें, गाइज रीसेट Formet करने से पहले आपको अपने डेटा का backup creat कर लेना है, तभी आप दोबारा वापस ला पाओगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।